हेलो फ्रेंड्स, Allmartz में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और Notification BELL को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे आपको लेटेस्ट कंपनीज के वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, आज आपको एक और बेहतरीन कंपनी के बारे में बताने वाला हूं। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, इसका फंडामेंटल्स बहुत ही बेहतरीन है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। इस कंपनी का नाम है Madhya Bharat Agro Products Ltd। इस कंपनी का काफी डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, लेकिन मेनली ये फर्टिलाइजर्स को प्रोड्यूस करता है। MBAPL beneficated rock phosphate, जिसको BRP भी बोलते हैं, इसको प्रोड्यूस करने में ये लीडिंग प्रोड्यूसर है। इस कंपनी की स्थापना 1987 में हुई थी और उस समय इसके प्रमोटर देख सकते हैं शैलेंद्र कुमार जैन थे, मोतीलाल जैन थे, सुखनंदा जैन थे और सुनील कुमार जैन थे। और इन सभी का एक ही ऑब्जेक्टिव था कि एसएसपी प्लांट को स्टैब्लिश करना। और 1999 आते आते देख सकते हैं एसएसपी प्लांट का यूनिट 1 को स्टैब्लिश भी कर दिया था इन्होंने। लेकिन 2004 आते आते देख सकते हैं कंपनी को टेक ओवर कर लिया गया था। पंकज ओस्तवाल थे उसमें और प्रवीण ओस्तवाल थे और season agro chemicals India private limited ने इसे टेक ओवर कर लिया था। बाद में इस कंपनी ने बेनिफिकेटेड रॉक फॉस्फेट BRP के यूनिट 2 को एस्टेब्लिश किया, जिसके द्वारा लो ग्रेड रॉक फॉस्फेट को हाई ग्रेड रॉक फॉस्फेट में प्रोसेस किया जाता था और इसका कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया था मार्च 2012 में। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन से ये प्रोडक्ट्स बनाता है। जैसा कि आप जान ही चुके हैं, BRP को प्रोड्यूस करता है, फिर सिंगल सुपर फॉस्फेट हो गया जिसको एसएसपी बोलते हैं, DAP and NPK and complex fertilizers हो गया जिसमें पोटास भी आ गया आपका, और एग्रीकल्चर पर्पस के लिए प्रॉम को भी मैन्युफैक्चर करता है। सल्फ्यूरिक एसिड के साथ साथ अदर इंपॉर्टेंट केमिकल्स को भी ये मैन्युफैक्चर करता है। और भी प्रोडक्ट्स है, देखते हैं इसके बारे में। ज्यादातर इसके प्रोडक्ट्स अन्नदाता के ब्रांड के नाम से बिकते हैं इसके। जैसे कि देख सकते हैं एसएसपी को पाउडर के साथ साथ ग्रेन्युलर के फॉर्म में भी प्रोड्यूस करता है। वाटर सॉल्युबल फर्टिलाइजर्स में देख सकते हैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कैल्शियम नाइट्रेट ये प्रोड्यूस करता है। सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स में देख सकते हैं सल्फर जैसे प्रोडक्ट्स को ये प्रोड्यूस करता है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में आगे आपका जिंक को प्रोड्यूस करता है ये। सप्लीमेंट्स एंड ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स में देख सकते हैं प्रॉम्प आ गया और पोटास आ गया, जो कि आपको पहले ही बता चुके हैं हम। कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट देख सकते हैं मध्य प्रदेश के सागर में स्थित है, जहां की अगर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी देखा जाए तो 1,80,000 मैट्रिक टन ऑफ एसएसपी का प्रोड्यूस किया जाता है, 99,000 मैट्रिक टन ऑफ बीआरपी का प्रोडक्शन होता है और 36,000 मैट्रिक टन के सल्फ्यूरिक एसिड को प्रोड्यूस किया जाता है यहाँ पे। तो चलिए इसके बिजनेसेस एरियाज देख लेते हैं कौन कौन से हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, बीआरपी को मैन्युफैक्चर करता है, सिंगल सुपर फॉस्फेट हो गया जिसको एसएसपी भी बोलते हैं, उसका मैन्युफैक्चर करता है और इसके साथ साथ सल्फ्यूरिक एसिड को भी प्रोड्यूस करता है, जिसका मेन काम होता है कि आपको फास्फोरस जो होता है सॉइल में उसको रिप्लेनिश करना, जिसकी वजह से वो फर्टिलाइजर का काम करता है क्रॉप के लिए। और इसके साथ साथ देख सकते हैं टेक्सटाइल एंड एग्रीकल्चर कमोडिटीज के परचेज एंड सेल का भी ये बिजनेस करता है। तो चलिए जरा इसके एक नजर देखते हैं इसके माइलस्टोन्स पे क्या क्या इसने क्रिएट किए हैं। जैसे कि 1987 में इस कंपनी की स्टार्ट हुई थी और इसका नाम Madhya Bharat agro products private limited रखा गया था उस समय। 1998 में एसएसपी के कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया था इसने। 1999 में कंपनी प्राइवेट लिमिटेड से पब्लिक लिमिटेड कंपनी हो गई थी। 2002-3 में आते आते देख सकते हैं कंपनी का जितना भी जो काम था ऑपरेशन वो सारे बंद हो गए थे और इसको BIFR ने सिख कंपनी के नाम से रजिस्ट्रेशन कर दिया था। लेकिन जैसा कि आपको पहले ही बताया था 2004 में इस कंपनी को ओस्टवाल ने टेक ओवर कर लिया था। 2007-8 आते आते देख सकते हैं इंडस्ट्रियल एंड फाइनेंशियल रिकंस्ट्रक्शन को फिर से रिवाइव किया गया बोर्ड के द्वारा। 2009-10 में इस कंपनी के जो रजिस्टर्ड ऑफिस था उसको इंदौर से शिफ्ट करके देख सकते हैं भीलवाड़ा राजस्थान में शिफ्ट कर दिया गया। 2011-12 में इसने यूनिट टू में बीआरपी के कमर्शियल प्रोडक्शन को स्टार्ट किया था और 2014-15 आते आते देख सकते हैं उसी यूनिट में इसने एसएसपी का भी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर दिया था। तो चलिए इसका मार्केट कैप जान लेते हैं। देख सकते हैं अभी इसका 452.92 करोड़ पे मार्केट कैप चल रहा है। तो चलिए इसका कुछ प्रीवियस डाटा भी देख लेते हैं। मार्च 2016 में इसने 9.21 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। मार्च 2017 आते आते 11.73 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। मार्च 2018 में देख सकते हैं थोड़ा सा नेट प्रॉफिट गिरा है, 5.11 करोड़ का ही नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। लेकिन फिर से कम करते हुए मार्च 2020 में 11.34 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। मार्च 2020 में भी देख सकते हैं इंक्रीमेंट हुआ इसके नेट प्रॉफिट में 14.84 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया था। अगर देखा जाए तो पिछले तीन सालों से इसने 8.15% का पुअर प्रॉफिट ग्रोथ दिया है। लेकिन इसके साथ साथ एक अच्छी बात भी यह है कि इसने पिछले तीन सालों से 17.04% का गुड रेवेन्यू ग्रोथ भी दिया है और इसके पांच सालों का सीएजीआर रिटर्न देखा जाए तो 43% का दिया है इसने, जो कि बहुत ही कमाल की बात है। तो चलिए इस कंपनी के पैरामीटर्स भी हम लोग जान लेते हैं। नंबर ऑफ शेयर्स 2.19 करोड़ के हैं, पीई रेशियो आपका 20.05 पे है और पीवी रेशियो हो गया आपका 2.87 पे, फेस वैल्यू रुपीज 10 पे है, डिविडेंड यील्ड ये 0.24% का देता है। बुक वैल्यू देख सकते हैं 71.96 रुपीस पे है। कैश इसके पास अभी अवेलेबल है 0.95 करोड़ का और डेप्थ की बात की जाए तो 39.85 करोड़ का डेप्थ चढ़ा हुआ है इसके ऊपर अभी। अर्निंग पर शेयर यहाँ पे 10.31 रुपीस का है। सेल्स ग्रोथ अभी 12.76% का दिखा रहा है और प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं अच्छा खासा है 29.78% का। आरओई आपके 12.01% पे अभी और आरओसीई हो गया आपका 15.66% पे। सो फ्रेंड्स ये तो इसका फंडामेंटल एनालिसिस हो गया आपका। अब चलिए इसका शेयर मार्केट का परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं। जैसे कि देख सकते हैं अभी इसका प्राइस 206.75 रुपीस पे चल रहा है। आज ही के दिन देखा जाए तो इसने 20% का इसमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। अगर डे का रेंज देखा जाए तो 185 रुपीस से लेकर 206.75 रुपीस के बीच में मूव कर रहा था। और इसके 52 वीक हाई लो के देखा जाए तो 57 रुपीस का इसने लो बनाया है, 206.75 रुपीस का इसने हाई बनाया, जो कि देख सकते हैं आज ही बनाया है इसने। अगर वॉल्यूम की बात की जाए तो 3,39,000 के अप्रॉक्स में वॉल्यूम अवेलेबल है अभी। जरा इसका प्राइस का परफॉर्मेंस देखिए, एक वीक में इसने 44.43% का इंक्रीमेंट दिखाया है। वन मंथ में 40.22% का, थ्री मंथ में देख सकते हैं 143.52% का, वन ईयर में देखा जाए तो 200% का इसने रिटर्न दिया है और थ्री ईयर में देख सकते हैं 302.24% का इसने रिटर्न दिया नेट कर दिया अभी तक। तो प्राइस के परफॉर्मेंस से भी देख सकते हैं अच्छा खासा रिटर्न इसने जनरेट किया अभी तक। यहाँ से भी देख सकते हैं इसका परफॉर्मेंस पिछले साल से इसका नेट सेल्स 35.93% इंक्रीमेंट हुआ है। तो चलिए इसका फाइनेंशियल्स भी देख लेते हैं हम लोग। जून 2020 में इसने 49 करोड़ का सेल्स जनरेट किया था और नेट प्रॉफिट देख सकते हैं 5 करोड़ का जनरेट किया है। सितंबर 2020 में 54 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 8 करोड़ का जनरेट किया है। दिसंबर 2020 में 31 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 3 करोड़ का जनरेट किया है। मार्च 2021 में 49 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 2 करोड़ का जनरेट किया है। और जून 2021 आते आते देख सकते हैं 67 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है इसने और नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा इंक्रीमेंट हुआ है, 8 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है इसने। तो ओवरऑल देखा जाए तो नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा जनरेट कर रहा है अभी। तो चलिए इसका चार्ट का एनालिसिस भी कर लेते हैं हम लोग। जैसा कि यहाँ वन ईयर के चार्ट से देख सकते हैं आप, इकतीस अगस्त टू को ये 68.90 रुपीस पे हुआ करता था और उसके बाद से देख सकते हैं लगातार इसके प्राइस में इंक्रीमेंट होता चला जा रहा है और ये देख सकते हैं 26 अगस्त 2021 को 139 रुपीस के अप्रॉक्स में पहुंच चुका था और यहाँ से जो इसने अचानक से तेजी पकड़ी है, बहुत भयंकर तेजी दिखाया है, 206.75 रुपीस पे पहुंच चुका है सिर्फ पांच दिनों के अंदर में। तो चलिए इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं हम लोग। देख सकते हैं ज्यादा पुरानी कंपनी नहीं है, सितंबर 14 2016 को ये 30.65 रुपीस पे हुआ करता था इसका प्राइस। तो देख सकते हैं लगातार इसके प्राइस में इंक्रीमेंट ही होता चला जा रहा है। थोड़ा सा फॉल डाउन होने के बाद भी फिर से ये इंक्रीमेंट अच्छा खासा हो जाता है। तो ओवरऑल बात किया जाए तो पांच सालों के अंदर ही देख सकते हैं इसका प्राइस थर्टी रुपीज से लेकर टू हंड्रेड रुपीज तक पहुंच चुका है। अगर इसका मैक्सिमम रिटर्न की बात किया जाए तो 617.88% का दिया है इसने। स्टॉक का रैंक देखा जाए तो 1278 पे है और स्टॉक की वॉलेटिलिटी देख सकते हैं 3.32 के मल्टीपल में चल रही है। तो चलिए जरा एक नजर इसके इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट पे भी देख लेते हैं। जैसे कि इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पे बताया जा रहा है, current price is less than the intrinsic value बोला जा रहा है। यहाँ पे रिटर्न वर्सेस एफडी से अच्छा रिटर्न जनरेट किया है। डिविडेंड रिटर्न कुछ खास नहीं देता है। एंट्री पॉइंट अभी गुड टू कंसीडर नहीं कर सकते क्योंकि पहले से ही ओवरबॉट जोन पे आ चुका है, क्योंकि जैसा आपको मैंने पहले ही बताया कि अभी इसका ऑल टाइम प्राइस हाई पे चल रहा है और नो रेड फ्लैग जोन पे भी है, तो ये अच्छी बात है इस कंपनी के लिए। चलिए एक नजर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे भी देख लेते हैं हम लोग। जैसा कि देख सकते हैं टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग यहाँ पे 74.74% पे है। म्यूचुअल फंड होल्डिंग हो गया, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग हो गया और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, जीरो परसेंट पे है सब। इसके बाद आपका रिटेल एंड अदर्स आता है जो कि 25.26% पे है, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर्स हो गया आपका 2.53% पे और अदर पार्टीज हो गया आपका 22.73% पे। तो ओवरऑल बात किया जाए इस स्टॉक को लेके तो ये स्टॉक काफी ज्यादा दमदार देखने में लग रहा है। फ्यूचर इस स्टॉक का काफी ज्यादा ब्राइट लग रहा है। तो मेरी बात माने तो इस स्टॉक को नजर में रखिएगा। आप चाहे तो वेट एंड वॉच का अप्रोच भी रख सकते हैं इस स्टॉक को लेके। ठीक है फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले खुद भी रिसर्च कीजिएगा या तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।